श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। हिंगोली महाराज से चल रही हरतालिका शिव महापुराण कथा का सातवां दिन था, विराम दिन था। आज के दिन गुरुजी ने जो जो उपाय और विशेष जानकारी दी हैं वो इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर रही हूँ। साथ ही 30 अगस्त 2022 तिथि है भाद्रपद शुक्ल तृतीया और पर्व है हरतालिका तीज का और दिन है मंगलवार। वीडियो में मैं आपको सात ऐसे उपाय बताने वाली हूँ जो हरतालिका तीज के दिन करने वाले उपाय हैं, इसलिए वीडियो ध्यान से सुनिएगा। पहला उपाय है हरतालिका तीज शीघ्र विवाह उपाय। दूसरा उपाय है रजोधर्म या बीमार होने पर व्रत न रख पाने पर उपाय। तीसरा उपाय है 10 से 15 साल हो जाते हैं पर संतान प्राप्ति नहीं होती है, उसके लिए उपाय। चौथा उपाय है छोटी या बड़ी बीमारी होने पर हरतालिका तीज का उपाय। और पांचवा उपाय है हरतालिका तीज का फल प्राप्त करने का उपाय। और छठवां उपाय है फुलेरा में ये दो पत्तियां ज़रूर लगाएं। और सातवां उपाय है फुलेरे में ये दो पत्ती भूलकर भी नहीं लगाना है। तो सभी उपाय उपयोगी हैं और आपको 30 अगस्त को हरतालिका तीज के अवसर में करना ही है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और आप सातों उपायों में से जो उपाय आपको ठीक लगे वह आप उपाय कर सकते हैं या फिर एक से अधिक उपाय भी आप कर सकते हैं। पहला उपाय जो कि शीघ्र विवाह के लिए है तो शिव महापुराण के स्कंद पुराण से लिया गया है। जो कन्या जिसका विवाह नहीं हो रहा है, यदि किसी कामना से वह सात फुलेरा के दर्शन कर लेती है, जो ऊपर फुलेरा बांधा होता है ऐसे करके सात स्थान में सात फुलेरा के दर्शन कर लेती है, तो तीन महीने के अंदर उसका मंगल विवाह अवश्य हो जाता है। दूसरा उपाय, किसी कारणवश आप यदि व्रत नहीं कर पा रहे हैं, आपका स्वास्थ्य खराब चल रहा है, तो आप क्या कीजिए, एक पहर की पूजा करके थोड़ा सा आप ग्रहण कर सकते हैं। यह व्रत आपको छोड़ना नहीं है क्योंकि जब तक प्राण रहते हैं यह व्रत करना ही होता है। तीज वाले दिन आपको फुलेरा दर्शन ज़रूर करना है। हरतालिका शिव महापुराण की कथा कहती है सोलह सोमवार संकट सोमवार के जो व्रत का फल प्राप्त होता है वो हमें केवल एक फुलेरा के दर्शन मात्र से मिल जाता है। दूसरा उपाय, जिस नारी को चार साल, आठ साल, दस, बारह साल हो जाते हैं, संतान नहीं प्राप्त हो रही होती है, तो हरतालिका तीज वाले दिन आपको शाम के समय क्या करना है, जब पूजा हो रही होती है एक फूल ले लें और उसमें हल्दी कुमकुम लगाकर उसे फुलेरा जो मालाएं टंगी हैं ऊपर आपने बांध के रखी हैं उसमें टच करके और इसके बाद वो फूल को आपको शिव जी के चरणों में अपनी कामना करके समर्पित कर देना है। अगला फुलेरा आप खुद बनवाएंगी, आपकी गोद में ज़रूर संतान होगी। चौथा उपाय, यदि आप किसी बड़ी बीमारी से ग्रसित हैं तो हरतालिका तीज के दिन शाम के समय जब पूजा हो रही होती है तब आपको सात वृक्ष की पत्ती समर्पित करना है। सात पत्ती आपको अपनी कामना करके समर्पित कर देना है। जो पूजा वाला स्थान है शिव पार्वती की जगह पर आपको समर्पित कर देना है। वह उपाय, हरतालिका तीज का जो नारी व्रत रखती है, उपवास रखती है, उसे उसकी पूजा का पूर्ण फल तभी प्राप्त होता है जब वह खुद उस फुलेरा को विसर्जन करने जाती है, मतलब खुद देखती है विसर्जन होते हुए, तभी उसे उसके व्रत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। छठवां उपाय, अगर आप कल फुलेरा बनाने वाले हैं तो आप कोई भी पत्तियों का उपयोग कर सकते हैं, पर आपको फुलेरा में आम और अशोक के वृक्ष की पत्तियों को ज़रूर शामिल करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और सातवां उपाय है, उनतीस अगस्त की हिंगोली शिव महापुराण में गुरुजी पंडित pradeep mishra जी ने बताया है कि फुलेरा में आपको भूलकर भी शमी पत्र की पत्तियों को नहीं लगाना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी भी उपयोगी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिए।